हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। ये देखिए, ये भोले जी का मंदिर है जो हमारे घर के पास में बना हुआ है। आज हम जा रहे हैं घूमने। हम आज आप सबको घुमाएंगे, खेतों की सैर कराएंगे, क्योंकि हम जा रहे हैं अपने खेत पर। बहुत दिनों के बाद आज हम जा रहे हैं अपना खेत देखने। खेत पर हमारे बहुत सारे पौधे भी लगे हुए हैं। हमने लहसुन लगाया है, matar लगाया है और भी बहुत सारी चीज़ें हमने लगाई हैं। तो आज हम जा रहे हैं देखने। ये हम रोड पे निकल आए हैं और हम अपने खेत की तरफ पहुंचने वाले हैं। देखिए, खेत से पहले ही हमारे सारे प्लाट दिखाई दे रहे हैं। ये सारे प्लाट हमारे खेत जाने के रास्ते में पड़ते हैं फ्रेंड्स। और देखिए कितनी ज़्यादा गेंदे की खेती होती है इधर, सरसों के भी फूल खिले हुए हैं। ये गलियारा है, हम गलियारे से होते हुए जा रहे हैं और जो गलियारे के किनारे खेत हैं उन्हीं खेतों में सरसों के फूल दिखाई दे रहे हैं फ्रेंड्स। हम अपने खेत पे आ गए हैं। हमारे खेत में अभी लॉक लगा हुआ है। ये तार से गेट को अच्छे से बांध दिया गया था। तो आज हम आए हैं, इसको खोलेंगे। यहाँ पे लॉक नहीं है, हमारा जो ताला लगा हुआ था वो टूट गया था, तो हमने यहाँ पर तार से गेट को अच्छे से बांध दिया है। और अब हम जा रहे हैं खेत के अंदर। तो फ्रेंड्स देखिए, हमने matar लगाई थी अपने खेत में, बहुत सारी matar हमने बोई थी, खुरपी से बोआई थी मज़दूरों से, लेकिन सारी matar हमारी ख़राब हो गई है। हम आ नहीं पाए खेतों पर, हम बहुत ज़्यादा बिज़ी हो गए थे और खेत पर नहीं आ पाए थे। बहुत दिनों के बाद आज हम यहाँ आए हैं तो हमें पता चल रहा है कि सारी matar लील गाय खा गई है। देखिए फ्रेंड्स, ये जो एक आधे पेड़ बचे हैं matar के, उसमें matar भी निकल रही है, लेकिन एक दो मजबूत फली मिली है हमको, बहुत ज़्यादा matar नहीं है। दूर दूर पे एक आधे पेड़ जो रह गए हैं उन्हीं में हमने चार छः matar की फलियां तोड़ी हैं। आप देख सकते हैं कि कितनी दूर दूर पे matar के पेड़ हैं, क्योंकि बहुत घना घना सा निकला था, लेकिन यहाँ ना आने की वजह से सारा matar ख़राब हो गया है। आयुष्मान matar खाने को कह रहे हैं तो हम इनके लिए matar ढूंढ रहे हैं। बहुत ज़्यादा फली नहीं मिली है हमको, एक एक दाने की फलियां मिली हैं चार छः। और हमने यहाँ पे लहसुन भी बोया है फ्रेंड्स। और ये हमारा देसी matar है जो अभी तैयार हो रहा है, इसमें फूल निकल आए हैं और ये पंद्रह बीस दिनों में तैयार हो जाएगा। इसकी हम देखभाल कर लेंगे और ये matar हमारा बच जाएगा। ये छोटा वाला है जिससे दाल बनती है।
जो जिसको हम देसी matar कहते हैं फ्रेंड्स। ये हमारा देसी matar है और ये बहुत अच्छा हमारा चल रहा है। और जो हमारा आज़ाद अर्किल matar था वो पूरा बेकार हो गया है। और ये हमारा लहसुन है जो हमने लहसुन लगाया था, लहसुन में पानी लगाने वाला है। तो आज हम आए हैं बहुत दिनों के बाद, तो आज हम अपने लहसुन में पानी भी लगाएंगे फ्रेंड्स। और ये हमारे जो सागवान के पेड़ थे ये सारे पेड़ मुरझा रहे हैं क्योंकि ठंड की वजह से ये पेड़ भी ख़राब हो गए हैं। तो आपने देखा, हमने इससे पहले आपको अपना एक ब्लॉग दिया था, उसमें हमने बहुत सारे आपको पेड़ दिखाए थे। और ये जो बड़े बड़े पत्ते वाले पेड़ आपको दिखाई दे रहे हैं, ये सागवान के पेड़ हैं जो हमने लगाए थे। अब कोहरे की वजह से इनके पत्ते ख़राब हो गए हैं, लेकिन अब धूप खिलने लगी है तो अब इनके पत्ते भी सही हो जाएंगे। थोड़ा सा ये पानी मांग रहे हैं और हम आज अपने खेत में पानी भी लगा देंगे, समरसेबल चला देंगे, जिससे हमारे खेतों में पूरी तरह से पानी भर जाएगा और हमारे पेड़ हरे हो जाएंगे। और ये देखिए, आज हमने यहाँ आके देखा है तो बहुत सारे गेंदे भी तैयार हैं फ्रेंड्स। गेंदे बहुत सारे खिले हुए हैं, पीले और लाल दोनों गेंदे बहुत अच्छे से खिले हुए हैं। ये पौधे पता नहीं कैसे आ गए हमारे खेत में। हम आज तीन महीने के बाद खेत पे आए हुए हैं तो हमको बहुत अच्छा लग रहा है ये अपने खेत में गेंदे देखकर। जगह जगह पर ये गेंदे लगे हुए हैं और बहुत ज़्यादा खिले हुए हैं फूल, इसमें ढेर सारे फूल लगे हुए हैं। घर में हम जब पौधे लगाते हैं तो इतने ज़्यादा तादाद में फूल नहीं खिलते हैं, लेकिन खेत में देखिए यहाँ कोई केयर भी नहीं हो रही है, कोई यहाँ देख रेख भी नहीं कर रहा है, ना तो पानी दिया जा रहा है, लेकिन फिर भी फूल बहुत खिले हुए हैं, बहुत अच्छे लग रहे हैं देखने में फ्रेंड्स। ये देखिए यहाँ पे हमने बहुत सारी फ़ोटो भी शूट कराई है क्योंकि ये फूल हमको बहुत पसंद आए। बिना देख रेख के हमारे खेत में इतना सारा गेंदा उगाया है। आयुष्मान भी हमारे पूरे खेत में टहल रहे हैं, दौड़ दौड़ के हर जगह का मुआयना कर रहे हैं। और बेड़ का जो पेड़ हमने आप, आपको दिखाया था, इस टाइम इसमें फल भी लगे हुए हैं, छोटे छोटे से बेर भी लग गए हैं। अभी हम आपको बेर भी दिखाएंगे। यहाँ पे मकैया भी लग गई है, छोटे छोटे से बेर इसमें लग गए हैं। कुछ दिनों के बाद ये बेर भी पक जाएंगे। धूप काफ़ी तेज़ है, धूप की वजह से खेत में गर्मी भी बहुत ज़्यादा लग रही है। तो देखिए हमने बेर भी तोड़ लिया है और ये अभी बेर कच्चे हैं, पके नहीं हैं। कुछ दिनों के बाद ये डाली में ही पक जाएंगे तो ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। आप देखिए ये हरे हरे बेर भी हमें मिले हैं और गेंदे के पेड़ तो वाह कमाल कर रहे हैं फ्रेंड्स। और ये देखिए मकैया भी बहुत सारी लगी हुई है काली काली।
जो खट्टी मीठी सी रहती है, आपने शायद मकैया देखी होगी। अगर नहीं भी देखी है तो हम आपको दिखा देंगे। ये काले काले छोटे छोटे से दाने रहते हैं, जो कि खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं, खट्टा मीठा इसका स्वाद रहता है। ये देखिए काले काले से, ये इसको मकैया कहते हैं, आयुष्मान को बहुत पसंद है। तो ये मकैया खा रहे हैं और हम भी खा रहे हैं। बहुत दिनों के बाद खेत में आके बहुत अच्छा लगा है। हम यहाँ पे घर से खाना भी बना के ले गए थे और हम सब लोग यहाँ बैठकर खाना खाएंगे। आयुष्मान को भूख लग गई है क्योंकि दोपहर के बज रहे हैं दो और अब इनको भूख लगी है तो हम खाना इनको भी दे देंगे और हम लोग भी खा लेंगे। इनके पापा भी हैं साथ में, हम तीनों लोग आए हुए हैं। यहीं पे खाना हम लोग खाएंगे। हम लाए हैं सब्जी, रोटी और टमाटर की चटनी बना के लाए थे घर से, बॉटल में पानी भर के लाए थे। यहीं पे बैठेंगे और सब लोग खाना खा लेंगे। उसके बाद अभी हमें अपने खेत की सिंचाई भी करनी है क्योंकि हमारा लहसुन पूरी तरह से सूख रहा है। अगर हम लहसुन में पानी नहीं लगाएंगे तो हमारा लहसुन भी बेकार हो जाएगा। मटर तो पूरी तरह से बेकार ही हो चुका है। और हमने बहुत सारे यहाँ पर पेड़ भी लगाए थे, जैसे हमने अमरूद का पेड़ लगाया था, मौसम्मी का पेड़ भी हमने लगाया था, लेकिन इनको पानी नहीं मिल पा रहा है। बहुत दिनों के बाद आ गए हैं तो आज हम यही सोच रहे हैं कि आए हैं तो पानी भी लगा देते हैं। पानी अगर हम टाइम से लगा देते हैं तो हमारे पेड़ सारे बच जाएंगे, नहीं तो हमारे पेड़ पूरी तरह से ख़राब हो जाएंगे। आयुष्मान को खेत घूमना बहुत पसंद है। इनसे हम कह रहे थे कि तुम घर पे रहो, तुम हमारे साथ ना चलो, लेकिन ये हमारी एक भी नहीं माने हैं और साथ में आ गए हैं और बहुत खुश हैं। इनको बहुत अच्छा लगता है क्योंकि ये जब खेत में पानी लगता है तो ये खूब नहाते हैं कीचड़ में उछल उछल के। इनको बहुत अच्छा लगता है कीचड़ में खेलना। और ये देखिए हम आपको दिखा रहे हैं हमारे खेत में बहकला भी लगा हुआ है। आपने शायद देखा होगा बहकला, इसकी सब्जी बनती है, बहुत टेस्टी लगती है। ये फलियां होती हैं, इसकी सूखी सब्जी बनती है। अगर आप आलू के साथ बनाते हैं तब भी ये बहुत टेस्टी लगती है और आप इसको ऐसे भी खा सकते हैं। तो देखिए कितना हरा भरा बहकला तैयार है। जहाँ तक ये बड़ा बड़ा सा दिखाई दे रहा है ये सारा बहकला है। और ये हम आ गए हैं चना का साग खाने। आप लोग देख रहे होंगे कि ये चने हैं, इसमें भी फूल निकल रहा है, लेकिन कुछ चने ऐसे मिल गए हैं हमको जो कि हम चटनी के साथ खाएंगे। तो अभी हमारे पास चटनी नहीं है, हमको ये चने का साग भी मिल गया है। हमको पहले से पता नहीं था कि खेत में चने का साग भी है, तो हम यहीं पर बगल में जो हमारे प्लाट है, उनके यहाँ हमको सिलबट्टा मिल गया है। हमने धनिया भी खेत से ले ली है, लहसुन ले लिया है और मिर्ची ले ली है। सब कुछ हम इसमें डाल के चटनी पीसेंगे। अभी आयुष्मान धनिया तोड़ने गए हैं और हमने धनिया की चटनी, धनिया, लहसुन और मिर्च की चटनी बना ली है और अब हम साग खाएँगे। अगर आपने कभी इस तरह से साग खाया है तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताना फ्रेंड्स। ये साग चटनी के साथ बहुत अच्छा लगता है। ये चने के किले किले होते हैं जो कि नमक मिर्चा के साथ खाया जाता है तो बहुत टेस्टी लगता है। ये हमारी चटनी है जो हम बना के लाए हैं। अब हम अपने खेत में लगा दे रहे हैं पानी क्योंकि हमारा लहसुन सूख रहा है। तो ये लहसुन के खेत में समरसेबल का पाइप डाल दिया गया है और इसमें पानी जा रहा है। हमारे खेत की सिंचाई हो रही है और ये आयुष्मान नहा रहे हैं कीचड़ में। इनको बहुत शौक है। और ये पानी बगल में हमारे खेत के बगल में समरसेबल है, वहीं से हमने पाइप लगा दिया है। और दो तीन घंटे तक हम इसको ऐसे ही डाले रखेंगे, पानी आता रहेगा, पानी चलता रहेगा और इसी तरह हमारे खेत में पूरी तरह से सिंचाई होती रहेगी क्योंकि हमारे पेड़ कुछ ख़राब हो रहे हैं।